देश की पत्रकारिता बिल्कुल खत्म हो गई है और ये देखने को मिलता है मुजफ्फरपुर के हॉस्पिटल में, क्योंकि जब पत्रकारों को सवाल जहां से पूछने चाहिए वहां से ना पूछ के वो पूछते हैं वार्ड बॉय से, वो पूछते हैं नर्स से, वो पूछते हैं डॉक्टर से। जो सवाल पूछने चाहिए उन्हें देश के प्रधानमंत्री से या नीतीश कुमार से, तो वो सवाल पूछे जाते हैं डॉक्टर से। और जब सवाल पूछने की बारी आती है माननीय प्रधानमंत्री से, तो उनसे पूछे जाते हैं, उनसे पूछा जाता है आप थकते क्यों नहीं, आप सोते कितना टाइम है, आप कौन सी सब्जी खाते हैं, आप कौन से व्यायाम करते हैं, आप अपने पॉकेट में पर्स रखते हैं या नहीं रखते हैं, आपको आम खाना पसंद है या नहीं है। इस तरीके के वाहियात सवाल पूछे जाते हैं माननीय प्रधानमंत्री जी से जब होता है आमना सामना पत्रकारों का देश के प्रधानमंत्री से। और वैसे भी आईसीयू में घुसने के कुछ नियम और कायदे और कानून होते हैं। वहां घुसने से पहले आपको सिर पे हैट पहनना होता है या फिर हाथों में ग्लव्स पहनने होते हैं और आपको शूज को कवरिंग करना होता है, या फिर आपको पूरा का पूरा एक कोट मिलता है जिसको आप पहन के आईसीयू के अंदर पहुंच के किसी को देख सकते हैं। बड़े पत्रकारों को ये मालूम होना चाहिए कि आईसीयू में घुसने के कुछ नियम कानून होते हैं। वहां घुसने से पहले आपको पूरी बॉडी कवरिंग करनी होती है, यानी कि आपको हेड लगाना होता है, शूज कवरिंग करने होते हैं, यहाँ तक कि कई बार तो ग्लव्स भी पहनने होते हैं, तब जाके आईसीयू में घुसा जाता है। और हो सकता है कि आपकी इस नादानी से कई पेशेंट, छोटे छोटे बच्चों की जान भी जा सकती है, क्योंकि आप कोई इन्फेक्शन वायरस भी साथ में ले जा सकते हैं। जब आप आईसीयू में घुस के डॉक्टर और नर्सों के मुंह में माइक घुसेड़ रहे होते हैं तो आपको ये नहीं पता होता कि आप कितने सारे बैक्टीरियाज अपने साथ लेके जा रहे होते हैं। आपके हॉस्पिटल में पूरे बेड क्यों नहीं है, आपके हॉस्पिटल में चमकी बुखार से निपटने के संसाधन क्यों नहीं है, क्यों नहीं है आपके पास दवाइयां, आपके बेड पे एक एक दो दो पेशेंटों को क्यों लिटाया जा रहा है, कैसी व्यवस्था है, डॉक्टर पूरे क्यों नहीं है। जबकि ये सवाल पूछने चाहिए नीतीश जी से, ये सवाल पूछने चाहिए माननीय प्रधानमंत्री से। देश की पत्रकारिता आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से चलती है। जो दिखाना चाहिए देश के पत्रकारों को वो उन पे बिल्कुल भी नजर नहीं होती है। देश में कभी जीएसटी, नोटबंदी जैसे मुद्दों पर सवाल नहीं पूछे जाते हैं। देश के अंदर पत्रकार नहीं पूछते कि कितने शोषण हो रहे हैं, कितने लोगों पे जुल्म जातियां हो रही हैं। देश के ऊपर ना तो नोटबंदी, रोजगारिता के ऊपर कभी सवाल नहीं पूछे जाते हैं, उनकी हेल्थ के ऊपर सवाल पूछे जाते हैं। आप आम खाते हैं नहीं खाते हैं, आप कितने बजे उठते हैं, कितने बजे सोते हैं, व्यायाम करते हैं नहीं करते हैं, आपको कौन सी फिल्म देखनी पसंद है। क्या देश के पत्रकारों के पास सिर्फ यही सवाल रह गए हैं?
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।